खबर जन्पत उधम सिंग नगर के जीला मुख्याले रूदरपूर से है जहां शहीद उधम सिंग के शहादत दिवस को बलिदान दिवस के रूप में मनाये गया इसे दुरान रूदरपूर विधायक शिव अरोडा डियम उधम सिंग ने जीला कर्याले परिसर में अस्थाप पित शहीद उधम सिंग की मूर्ती पर शरदा सुमन अरपित करते हुए शहीदों को नमन किया शरदा सुमन अर्पित करने के पश्चात सभी ने शहीद उधम सिंग जिन्दाबाद वा अमर रहे के नारे लगाएं रोदरपूर से मुकेश मंडल की रिपोर्ट कि शहीद उधम सिंग जी की आज हम लोग आज के दिन को शहीदी दिवस के रूप में मनाते हैं आज ही के दिन उनको ब्रिटिस हुकूमत में नफासी दी थी और उन्होंने अपना देश के लिए बलिदान किया था और आप लोगों को सब को पता है कि इस जल्पत का नाम भी उन्ही के नाम पर 1995 में इस जिले का स्रिजन करके रखा गया उधम सिंगर जिला उनका जो सवर और बलिदान है वो हमारे देश की नई प्यूड़ी के लिए हम सभी के लिए बहुत ही प्रेनडा सुरवत है देश की आजादी में हज़ारों हज़ारों करांतिकारियों ने अपने बल्दान दिया और सहीद उधम सिंग जिनों ने अपना अंग्रेजों से देश की आजादी के लिए बल्दान दिया और उनका बल्दान भी विशेश परिस्तियों में हुआ जिस प्रकार से जलिया वाले बाग का कांड का उन्होंने बदला लेने का संकल्प लिया फिर जिस प्रकार से उन्होंने संगर्स करके और उसका बदला लिया निश्य रूप से बहुत प्रेणा देने वाला है और सबसे बड़ी बात है कि आज की युवापीडी को इस आजादी के महत्तों को समझने के लिए इन बल्दानों का इसमन रखना बहुत अधिक आवशक है आज आदलिनी हमारे उदम सिंग जी उनके बल्दान दिवस पर मैं अपने सुधानजली अर्पित करता हूँ और साथ ही साथ चुकि इस जिले का नाम भी उदम सिंगर है तो हमारे युवाओं से ये अपिक्षा भी करते हैं